Hello Everyone, Kaise Ho Aap Sabhi. मैं आपकी दोस्त और होम शेफ Khushbu Kanoujia तहे दिल से अपने चैनल Ghar Ka Zaika With Khushbu में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ आलू और शिमला मिर्च की सूखी सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी और आसान है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप एक बार अपने घर पे इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको मेरी वीडियो देखनी होगी पूरी एंड तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। मैं आपको आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी की रेसिपी पूरी तरह से सात्विक यानी बिना लहसुन प्याज की बता रही हूँ। इसके लिए हम दो पीस बड़े बड़े साइज़ के आलू लेंगे, उसका छिलका उतार कर कट कर लेंगे और हम दो पीस शिमला मिर्च लेंगे, उसे भी इस तरह से स्लाइस में कट कर लेंगे। साथ ही में ही हम टमाटर लेंगे, हरा मिर्च लेंगे और अदरक और Hara Ghaniya लेंगे। सबसे पहले हम मसाले की तैयारी कर लेंगे। मसाला की तैयारी करने के लिए एक चम्मच Soaf लेंगे, एक चम्मच मिक्स मसाला जिसमें जीरा, Kali Mirch, इलायची, लौंग है, वो लेंगे, सौते करेंगे। फिर हम उसमें एक चम्मच धनिया लेंगे, उसे भी सौते करेंगे जब तक कि उसमें से खुशबू ना आने लगे। अब हम उसे दरदरा कूट लेंगे। इसमें और भी मसाला ऐड करेंगे जिसमें Chat Mashala है। मैं यहाँ पे आधी चम्मच Chat Mashala लूँगी, थोड़ा सा Black Salt और गरम मसाला। ये होममेड गरम मसाला है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताइएगा। इस सारे को, सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हम साइड में रख देंगे।
अब हम एक एल्युमिनियम का पैन लेंगे। जब वो गर्म हो जाए तब हम उसमें ऑयल ऐड करेंगे।
यहाँ पर ऑयल आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम उसमें जीरा ऐड करेंगे।
जीरा से जब भीनी भीनी खुशबू आने लगे तब हम उसमें अदरक ऐड करेंगे और हम हरी मिर्च भी ऐड करेंगे। अब दोनों को सौते करेंगे। जब दोनों फ्राई हो जाए तब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। आलू का पानी पूरा छान लेंगे, इसमें एक बूंद भी पानी नहीं रहना चाहिए। अब उसे हम एक दो मिनट कुक करेंगे।
फिर हम इसे ढककर एक दो मिनट पकाएंगे।
बीच बीच में चलाते भी रहेंगे और चेक करेंगे कि आलू 80% तक कुक हुआ है कि नहीं। जब आलू गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे, उसे भी हम एक दो मिनट कुक करेंगे। जब आलू अपना तेल छोड़ने लगे तब हम इसमें जीरा और Kali Mirch का पाउडर ऐड करेंगे। एक दो मिनट कुक करेंगे। फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। अब हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट हम ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने मसालों में Black Salt भी ऐड किया है। धनिया पत्ता ऐड करेंगे और उसे एक दो मिनट कुक करेंगे। अब हम उसमें कैप्सिकम ऐड करेंगे। कैप्सिकम अपना पानी छोड़ता है, इसीलिए वो जल्दी ही कुक हो जाएगा।
दोस्तों, इसी तरह की डिशेस कम बजट में आप अपने घर पे बनाना चाहते हैं, अपनी फैमिली को खुश करना चाहते हैं, तो आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, ताकि बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की पहली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
अब हम उसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे।
अब हम जो मसाला कूटे थे वो मसाला इसमें ऐड करेंगे। मैं तो इसमें सारा भर भर कर मसाला ऐड करती हूँ क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब लगता है। देखने में लग रहा है ना सुंदर, क्योंकि Ghar Ka Zaika With Khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब हम ऊपर से हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे हम ढककर गैस को ऑफ कर देंगे। इसे हम कढ़ाई में ही रहने देंगे ताकि इसकी भीनी भीनी खुशबू इसमें आती रहे। ये रेसिपी बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बनी। I hope आपको ये शिमला मिर्च की रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है।
Once again please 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है वन डबल टू।
तो मैं जाते जाते एक सवाल पूछती हूँ, कैप्सिकम किस देश की पैदावार है? तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।